Hello friends, welcome to my channel. I am Rohit. Previous video lecture में हमने सिंपल इफ का स्ट्रक्चर देखा as well as if else का स्ट्रक्चर देखा और उसके कंट्रोल फ्लो का जंप देखा कि कैसे हमारा कंट्रोल मूव करता है depending upon the condition. Condition के ट्रू या फॉल्स होने पे कैसे हमारा फ्लो का कंट्रोल जंप करता है इधर से उधर। नाउ आज हम आपको नेस्टेड इफ एल्स और else if ladder के बारे में समझाएंगे। तो सबसे पहले हम else if ladder को देखते हैं। else if ladder, ठीक है, तो ये बहुत आसान है। अगर आपको मल्टीपल else if मल्टीपल अगर कंडीशंस हैं तो आप else if ladder का प्रयोग करते हैं। देखिए कैसे सिंटेक्स होता है, इफ कंडीशन वन, ठीक है, if condition one then statements when condition one is true. अगर कंडीशन वन ट्रू होती है तो यहाँ पे जो मैं इस ब्लॉक में स्टेटमेंट लिखूंगा वो स्टेटमेंट्स एग्जीक्यूट होंगी। एल्स अगर नहीं होती है, एल्स उसमें फिर से मैंने कंडीशन दे दी, कंडीशन टू। अगर ये कंडीशन ट्रू होती है तो फिर यहाँ पे जो स्टेटमेंट्स होंगी, statements when condition two is true, ठीक है। अगर नहीं तो फिर से एल्स और फिर तीसरी कंडीशन। तो इस तरीके से अगर आपके पास मल्टीपल कंडीशन है, ठीक है, कंडीशन एन, ठीक है, इफ, इफ कंडीशन एन, तो statements when condition n is true, else rest statements, ठीक है। और लास्ट में हमारे पास है, लास्ट में हमारे पास है नेक्स्ट स्टेटमेंट, जैसा कि हमारे पास हर जगह था। अब देखिए इस केस में कंट्रोल का फ्लो कैसे काम कर, अब देखिए यहाँ पे else if का लैडर है, सीढ़ी है, सीढ़ी नुमा, if else if else if else if else, ठीक है। तो ये सीढ़ी का स्ट्रक्चर है, इसीलिए हम बोलते हैं इसको else if ladder. और ये जब मल्टीपल कंडीशन आपको एक एक करके इवेलुएट करनी पड़ती है, अगर ये तो ये, अदरवाइज अगर ये तो ये, अदरवाइज अगर ये तो ये, अदरवाइज इस टाइप की अगर सिचुएशन हो, एक एक करके आप कंडीशंस इवेलुएट कर रहे हैं तो आप else if ladder का मल्टीपल कंडीशंस के लिए यूज़ कर सकते हैं। देखिए अब इसका फ्लो कैसे होगा कंट्रोल का।
अगर ये कंडीशन ट्रू हो गई, सबसे पहले ये आएगी कंडीशन, अगर ट्रू ट्रू तो फिर इस ब्लॉक में आ जाएगा, इस वाले ब्लॉक में जो भी स्टेटमेंट्स होंगी वो सीक्वेंस एग्जीक्यूट करेगा, और जैसे ही आखिरी स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो जाएगी कहाँ पे आ जाएगा, नेक्स्ट स्टेटमेंट पे। ठीक है, नेक्स्ट स्टेटमेंट जो भी होगी हमारी इसके बाहर वहाँ पे आ जाएगा। अब उसके आगे जो भी स्टेटमेंट्स होंगी वो एग्जीक्यूट होंगी लाइन से। सिमिलरली अगर ये कंडीशन ट्रू हुई तब तो ये, लेकिन अगर ये कंडीशन फॉल्स हो गई तब कहाँ पे आएगा, यहाँ पर। अब जैसे ही यहाँ पे आए, यहाँ पे इसको फिर से कंडीशन मिलेगी, तो जब कंडीशन मिलेगी फिर कंडीशन चेक होगी, कंडीशन ट्रू है या फॉल्स है। अगर कंडीशन ट्रू हुई तो इस ब्लॉक में आएगा, इस ब्लॉक में जितनी स्टेटमेंट होंगी वो एक एक करके एग्जीक्यूट करेगा, ये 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 ये, ठीक है, एक एक करके सारा। और जैसे ही आखिरी स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करेगा इस ब्लॉक की, कंट्रोल कहाँ पे आ जाएगा, इसी नेक्स्ट स्टेटमेंट पे। ठीक है, अगर ये भी फेल कर गया तो कहाँ पे आएगा, अगर ये कंडीशन फॉल्स हो गई तो इस वाले एल्स पे आ जाएगा। जब एल्स पे आएगा फिर यहाँ कंडीशन मिलेगी, फिर चेक करेगा ये कंडीशन, कंडीशन अगर ट्रू होगी तो यहाँ पे जितनी स्टेटमेंट है वो एक एक करके एग्जीक्यूट होंगी, ये देन ये देन ये देन ये। आखिरी स्टेटमेंट के बाद फिर से कंट्रोल कहाँ जंप होके आएगा, इसी नेक्स्ट स्टेटमेंट पे। ठीक है, इस तरीके से चेक करते करते अंतिम तक चेक करेंगे। यहाँ भी कंडीशन अगर ट्रू हुई तो यहाँ पे इस ब्लॉक के अंदर आ जाएंगे। ठीक है, और इस ब्लॉक के अंदर आने के बाद जितनी स्टेटमेंट है वो एक एक करके एग्जीक्यूट होंगी, ये ये ये, आखिरी स्टेटमेंट के बाद फिर वही नेक्स्ट स्टेटमेंट पे। और अगर ये कंडीशन फेल कर जाती है तो यहाँ पे जितनी स्टेटमेंट है वो एग्जीक्यूट होंगी और आखिरी स्टेटमेंट के बाद नेक्स्ट स्टेटमेंट। सो ये आपका सीक्वेंस है इसके कंट्रोल फ्लो का। आई होप कि आपको else if ladder का कंट्रोल फ्लो समझ में आएगा। अभी हम सबका एग्जांपल लेके आपको समझाएंगे कि करके आपको क्लियर हो जाएगा कि इसको कैसे अप्लाई करना है। ओके, फिलहाल के लिए आप स्ट्रक्चर समझ लीजिए और कंट्रोल का जंप कैसे हो रहा है। मैं फिर शॉर्ट में कह दे रहा हूँ, मल्टीपल कंडीशन आपको एक एक करके अगर इवेलुएट करनी है तो आप else if ladder का प्रयोग कर सकते हैं। और उसका तरीका क्या है, if else if else if else if और फाइनली केवल एल्स। ठीक है, कंडीशन पहली चेक होगी, ट्रू हो गई तो इसकी स्टेटमेंट, अदरवाइज फॉल्स हो गई तो इसकी स्टेटमेंट, और एल्स की। और जैसे ही एल्स में फिर से इफ मिलेगा फिर कंडीशन होगी, अगर ट्रू हो गई तो इस ब्लॉक की स्टेटमेंट, अदरवाइज फॉल्स हुई तो एल्स। यहाँ पे फिर कंडीशन मिली, अगर ट्रू हो गई तो यहाँ पर, और फॉल्स हो गई तो इसकी एल्स में जाएंगे। इस तरह करते करते अगर एन नंबर ऑफ कंडीशन यहाँ तक आएंगे। और बीच में अगर कोई भी ब्लॉक एग्जीक्यूट होता है तो वहाँ से उसकी लास्ट स्टेटमेंट जब भी एग्जीक्यूट होगी उसको निकलने के बाद आगे की कोई भी स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं होगी, सीधा हम नेक्स्ट स्टेटमेंट पे आएंगे।
ठीक है, जैसे अगर ये ब्लॉक में अगर हम आ गए और ये एग्जीक्यूट होने लगा तो आखिरी स्टेटमेंट जब एग्जीक्यूट होगी तो फिर ये सब नहीं एग्जीक्यूट होगी, डायरेक्टली जंप होकर हम बाहर आ जाएंगे। ठीक है, so this is the way how else if ladder works. I hope कि आपको समझ में आया होगा। जहाँ ना समझ में आया वहाँ कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। वैसे मैं जब एग्जांपल समझाऊंगा इसके तो आपको बिल्कुल क्लियर कट समझ में आ जाएगा। एक ही प्रॉब्लम, दो प्रॉब्लम समझाऊंगा जिसमें आपको सारे केसेस समझा दूंगा। ठीक है, so wait for that lecture and this is all for today. अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम नेस्टेड इफ एल्स के बारे में देखेंगे, उसके स्ट्रक्चर के बारे में देखेंगे। This is all for today, thank you very much.